हेलो गाइज, मैं हूं Adnan Khan, welcome back to my channel movies multiverse. और आज हम रिव्यू करने वाले हैं एमसीयू की तरफ से ऑलमोस्ट दो साल बाद रिलीज हुई Shang Chi the legend of the ten rings. तो गाइज अनफॉर्चुनेटली अभी भी इंडिया में सभी सिटीज़ में थिएटर ओपन नहीं हुए हैं, जिसमें सबसे पहले नाम मुंबई का आता है, क्योंकि मुंबई में मूवीज़ की जो सबसे ज़्यादा कमाई होती है वो मुंबई से होती है और मुंबई में अभी भी थिएटर को बंद रखा गया है। तो गाइज़ सुबह सुबह सबसे पहले अर्ली मॉर्निंग उठकर मैंने प्लान बनाया मूवी देखने का, क्योंकि मुझसे तो सब्र हो नहीं रहा था और नाइट तक का तो मैं वेट कर ही नहीं सकता था। तो मॉर्निंग का नौ बजे का शो का टिकट बुक कराया और सीधे हम देखने गए Shang Chi the legend of the ten rings. तो गाइज़ ये मूवी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में इंडिया में रिलीज़ की गई है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसका थ्री डी वर्जन कहीं भी इंडिया में रिलीज़ नहीं किया गया, क्योंकि ये मूवी डिजर्व करती थी थ्री डी में रिलीज़ होना। और गाइज मैं बहुत ही ज़्यादा अपसेट हूँ कि थ्री डी में ये मूवी मुझे देखने को नहीं मिली। मेरा बहुत ही ज़्यादा मन था कि ये इस मूवी को मैं हॉल में three D I max three D में देखूँ। आई मैक्स तो छोड़ो ही छोड़ो, ये मूवी थ्री डी में ही रिलीज़ नहीं, पूरे ऑल ओवर इंडिया में इस मूवी को टू डी वर्जन में रिलीज़ किया गया है। तो गाइज आपका बिल्कुल भी टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं रिव्यू और आपको बताते हैं कि आपको वाकई में ये मूवी देखनी भी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। Legend of the ten rings यानी Shang Chi legend of the ten rings आपका टाइम और आपके पैसे डिजर्व करती भी है या नहीं। तो गाइज कहानी बहुत सारी जगह एमसीयू के यूनिवर्स से कनेक्ट होती हुई नजर आती है, लेकिन एमसीयू ने इस कहानी को बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखा है। गाइस कहानी शुरू होती है अमेरिका में। अमेरिका में शैंगची और उसकी दोस्त कैटी बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज़बरदस्त लाइफ जी रहे हैं, जिस तरह की लाइफ शैंगची जीना चाहता था, क्योंकि उसका जो पास्ट है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है और उसने अपने पास्ट के बारे में किसी को भी नहीं बता रखा, यहाँ तक कि अपनी दोस्त कैटी को भी अपने पास्ट के बारे में कुछ भी नहीं बता रखा। और एक दिन आता है कि ना चाहते हुए भी शैंगची को अपने पास्ट का सामना करना पड़ता है, जिसमें वो अपने फादर और अपनी बहन को छोड़ आया है। ये सभी उतार चढ़ाव और शैंगची की लाइफ में आगे क्या क्या होता है, ये सभी चीज़ें जानने के लिए आपको देखनी होगी Shang Chi the legend of the ten rings. इस मूवी का आपने ट्रेलर तो देखा ही होगा। अगर मेरी माने तो इस मूवी का जो ट्रेलर दिखाया गया है आपको, तो वो इस मूवी का एक छोटी सी झलक है। अगर आपको इस मूवी का असल में मज़ा लेना है तो ये मूवी आपको थिएटर में जाकर देखनी ही चाहिए। इस फिल्म को बहुत ही ज़्यादा फास्ट पेस और फ्रेंड्स को ध्यान में रखकर एक परफेक्ट टाइमिंग के साथ बनाया गया है, जो कि मैं आपको इंसिस्ट करूंगा कि आपको बिल्कुल भी इसको लैपटॉप और मोबाइल पर नहीं देखना चाहिए, आपको ये थिएटर में जाकर इसका एक्सपीरियंस लेना चाहिए। और ब्लैक विडो मूवी के बाद एमसीयू का ये फेज फोर में बहुत ही ज़बरदस्त कमबैक है। आपको इस मूवी को देखने के बाद पता लग जाएगा कि एमसीयू की आने वाली मूवी किस तरह की और कितनी जानदार होने वाली है। और इस मूवी के एंड में दो क्रेडिट सीन भी हैं जो एमसीयू के आने वाले फ्यूचर का हमें बहुत ही अच्छी तरीके से हिंट देते हैं, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार लगते हैं। बात करें सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर सबसे पहले नाम निकल के आएगा सीमू लियो का, जिनका परफॉर्मेंस लाजवाब है, परफेक्ट है और बहुत जल्द वो आपको एवेंजर की टीम भी ज्वाइन करते हुए नजर आएंगे। अगर बात करें और अदर कैरेक्टर्स की, तो ये मूवी हमें एक टीम वर्क का परफेक्ट एग्जाम्पल है। यहाँ पर जितने कैरेक्टर हैं उनको बहुत ही अच्छी तरीके से रोल दिया गया है और सभी ने अपने कैरेक्टर को बहुत ही अच्छी तरीके से प्ले किया है।
बात चल रही है परफॉर्मेंस की, तो हम टोनी चे वी योंग, अब यार किस तरह के नाम होते हैं यार इन लोगों के, मुझसे तो लिए नहीं जाते। मैं आप समझ ही गए होंगे तो मैं बात कर रहा हूँ शैंगची के फादर की। अगर उनकी बात करें तो उनका कैरेक्टर भी लाजवाब है। उन्होंने अपने कैरेक्टर पे जान फूंक दी है और ज़बरदस्त आपको उनको कैरेक्टर लगेगा और बाप बेटे का रिलेशन भी इस मूवी में बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया गया है। बात करें शैंगची की फ्रेंड कैटी की, तो उनकी कॉमेडी आपका ध्यान अपनी तरफ बहुत ही ज़्यादा खींचती है और शैंगची और कैटी की फ्रेंडशिप भी बहुत ही अच्छी तरीके से आपके सामने रखी गई है। बात करें मैनेजर जैंग की, जिन्होंने शैंगची की सिस्टर का कैरेक्टर को प्ले किया है, उनका कैरेक्टर भी बहुत ही ज़्यादा शानदार है और उन्होंने भी अपने कैरेक्टर को बखूबी बहुत ही अच्छी तरीके से प्ले किया है। इस फिल्म की जितनी तारीफ करी जाए उतनी कम है और ये एमसीयू की तरफ से एक परफेक्ट ओरिजिन है। अगर मैं मार्वल्स की ओरिजिन्स मूवीज़ के बारे में कंपेयर करना चाहूँ इस मूवी को, तो ये फिल्म ब्लैक पैंथर की ओरिजिन से भी ज़्यादा बेस्ट बनाई गई है, जिसका पूरा क्रेडिट इस फिल्म के डायरेक्टर डेस्टिन डैनियल को जाता है और हो सकता है वो एमसीयू की फिल्मों में आगे भी काम करते हुए आपको नजर आएँ। फिल्म की सिनेमेटोग्राफी कमाल की है और फिल्म का बीजीएम भी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, जो कि आपको पूरी मूवी के दौरान बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। तो गाइज एंड में बात कर लेते हैं इस फिल्म के एक्शन और इस फिल्म के ग्राफिक्स की। तो गाइज इस फिल्म का एक्शन इस फिल्म का जान है और गाइज अगर ग्राफिक्स की बात करें तो नेक्स्ट लेवल के ग्राफिक इस मूवी में आपको दिखाई देते हैं। तो गाइज इस तरह के ग्राफिक ना तो आपने पहले देखे होंगे, एमसीयू की मूवी में तो अलग-अलग लेवल पे ग्राफिक्स आते रहते हैं, अपग्रेड करते रहते हैं और गाइज इस मूवी में आपको जो ग्राफिक देखने को मिलेंगे वो अलग ही लेवल के, नेक्स्ट लेवल के देखने को मिलेंगे और जिनको देखकर आपको मज़ा ही आ जाना है। तो गाइज अब बात कर लेते हैं क्रिटिक्स के रेटिंग की कि क्रिटिक्स ने इस मूवी को क्या रेटिंग दी है। तो गाइज क्रिटिक्स ने इस मूवी को marvel की one of the best movie कहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, आपको ज़रूर देखनी चाहिए। बात करें मेरी कि मुझे ये मूवी कैसी लगी, तो गाइज मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था इस मूवी को देखने के लिए और सुबह ही सुबह उठ के, जबकि मैं आ, वैसे नॉर्मली जो उठता हूँ वो बारह से साढ़े बारह के बीच में उठता हूँ, लेकिन इस मूवी के लिए मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड था कि नौ बजे उठ के और मैंने नोएडा में इसका शो बुक कराया और सबसे पहले देखने पहुँच गया। तो गाइज मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड था और एक्साइटमेंट लेवल जो मेरा हाई था उसको मुझे जो रिटर्न मिला बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिला और मैं इस मूवी को देख के मुझे मज़ा ही आ गया समझ लिए। तो गाइज़ पूरे पैसे वसूल हुए और आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा कि ये मूवी आपको हॉल पे ही जाके देखनी चाहिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार वन ऑफ the Marvel की बेस्ट मूवी है। और ब्लैक पैंथर के बाद, क्योंकि ब्लैक पैंथर बहुत ही अच्छी ओरिजिन बनी थी marvel की तरफ से, तो ब्लैक पैंथर के बाद उससे भी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस जो आपको देखने में मिलेगा वो इसी मूवी में मिलेगा, जो बहुत ही ज़्यादा शानदार और अमेजिंग है, जो कि आपको बिल्कुल भी बोर नहीं करेगा। एक्चुअली में marvel की मूवी जितनी भी होती हैं फैमिली के देखने के काबिल होती हैं, तो गाइस फैमिली के साथ भी आप इस मूवी को एंजॉय कर सकते हो।
तो गाइज अगर आपको मेरा रिव्यू ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में फ़ौरन बताइए, और अगर गाइज आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। आप चाहे उस पर अपना हाथ मारो या मत्था दे के मारो, जो भी मारना है मारो, लेकिन मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।